Hello everyone, welcome to Goldy's Tasteful Kitchen. आज हम एक और हेल्दी चीले की रेसिपी आपसे शेयर कर रहे हैं। ये मूंग दाल स्प्राउट है, हमने ओवरनाइट इनको सोक कर दिया था और फिर जैसे स्प्राउट बनाते हैं कपड़े में भिगो के, मैंने वीडियो डाली हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल देंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से ये स्प्राउट हो गया है। तो ये मैंने अंदाजे से भिगोया था और अब ये स्प्राउट होने के बाद 1.5 कप है। आपको मेजरमेंट करने के लिए मैंने ये बताया है। ये मैंने एक मुट्ठी के करीब हरा धनिया लिया है, ऐसे बहुत ज़्यादा नहीं। इसमें 9 के करीब ये स्टेम्स हैं, तो 9 स्टेम्स के साथ ही मैंने इसको लिया है। 1 इंच अदरक लिया है, एक हरी मिर्च, हरी मिर्च आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, आधा चम्मच जीरा और नमक स्वाद के अनुसार। तो हम सबसे पहले ग्राइंडर जार में डालेंगे ये स्प्राउटेड मूंग। यकीन मानिए ये बहुत टेस्टी लगता है। अब हम डालेंगे इसमें अदरक, जीरा, नमक, हरी मिर्च और इसके साथ ही हम डाल देंगे इसमें ये धनिया। और इसको पहले ऐसे ही ग्राइंड करेंगे और फिर ज़रूरत पड़ेगी तो बहुत थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमको इसको ग्राइंड करना है। और ये देखिए हमने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको इस तरह से पीस लिया है। अब हम इसको थोड़ी देर ढक के रख देंगे और जब हम बनाएंगे ना इसका चीला, तो फिर हम देखेंगे कि इसमें कितने पानी की ज़रूरत है। तो अभी हम इसको एक बाउल में निकाल कर ढककर रख देते हैं और फिर आपसे मिलते हैं। तो ये देखिए हमने आधा घंटा इसको रख दिया था बैटर को। इसमें हमने स्वाद के अनुसार नमक मिला लिया था और थोड़ा सा हमने पानी डाल के इसको पतला भी किया था, ना ज़्यादा पतला हो ना ज़्यादा थिक हो, मोटा हो। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा, आधा चम्मच के करीब हम जीरा डालेंगे क्योंकि हमने पाउडर भी इसमें डाला, पीसा भी था इसको। और थोड़ा डालूंगी मैं ये chat masala, टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालें। और मैं इसमें कुछ नहीं डाल रही हूँ। इसको करेंगे अच्छे से मिक्स और अब हम इसको तवे पर फैलाएंगे। और ये देखिए पहले मैंने एक छोटा सा चीला जो है वो बनाकर देखा है, कितने अच्छे से ये सिक गया है। तो आप इस तरीके से इसको बना सकते हैं। आइए मैं आपको फैलाना बताती हूँ चीला कैसे फैलाते हैं। तवा बहुत गर्म नहीं होना चाहिए, हमने गर्म होना रख दिया था और घी से ग्रीस भी कर लिया था। तो अब हम इसको इस तरह से फैला देंगे। जितना आप मोटा रखना चाहें, पतला रखना चाहें, आप उस हिसाब से इसको कर सकते हैं। आप हाथ से भी इसको इस तरीके से फैला सकते हैं।
कहीं से आपको मोटा दिख रहा है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। और अब हम इसको कवर कर देंगे। बिल्कुल गैस को धीमा रखेंगे, स्लो रखेंगे और कवर करके इसको पकने देंगे एक तरफ से। आप यहाँ देख सकते हैं कि ऊपर से जो है कलर चेंज होना शुरू हो गया है चीले का। और अब हम इस पे लगाएंगे थोड़ा सा घी, क्योंकि हम ये हेल्दी बना रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा हम इस पर घी लगाएंगे। ब्रेकफास्ट के लिए ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। और इसको फिर से हम पकने देंगे। और देखिए अच्छा क्रिस्पी हो गया है, आप देखिए पास से। अब हम इसको चारों तरफ से ऐसे उतारते हुए पलट लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छा ये चीला सिका है। ये आपको ज्यादा ब्राउन इसमें लग रहा है तवे में, बाकी ऐसा है नहीं, बहुत ही बढ़िया सिका है। तो अब हम इसको दूसरी तरफ से भी सेक लेते हैं जिधर से हमने घी लगाया था। यकीन मानिए ये बहुत टेस्टी लगता है। आइए चेक करते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से ये चीला सिक गया है, बहुत ही यमी है। आप जरूर ट्राई कीजिएगा। अब हम तवे पर ना थोड़ा छींटा लगा के इसको ऐसे पोंछ लेंगे, क्योंकि अगर थोड़ा बहुत चिपका रह गया है ना तो वो साफ हो जाता है और हमें चीला डालने में आसानी हो जाती है। अब हम डालेंगे इस पर ये चीला। जितना बड़ा आपको बनाना है उतना आप बना सकते हैं। इस तरह से हम इसको फैला लेंगे और इसको कवर करके पकाएंगे। आइए हम इसको चेक कर लेते हैं। मैंने ये ढक्कन लिया है ताकि इसके चारों तरफ से कहीं से भी भाप ना निकले। ये देखिए ऊपर से थोड़ा पक गया है तो हम इसमें लगाएंगे घी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। और ज़्यादा टाइम ना लगाते हुए मैंने जैसे आपको बताया है इसको हम उलट पलट कर सेक लेंगे। और आप रेसिपी ट्राई जरूर कीजिएगा। वापस हम थोड़ी देर इसको ढककर रख देंगे। आइए चेक कर लेते हैं। हमें ना चीला बहुत पेशेंस के साथ सेकना है, क्योंकि नहीं तो वो अंदर से कच्चा रह जाएगा। देखिए आराम से ये छूट रहा है। इसको चारों तरफ से ऐसे हम इसको निकाल लेंगे। देखिए बहुत आसान है।
ये कलर जरूर इसका डार्क इसमें लग रहा है, लेकिन जला नहीं है। बस चारों तरफ से आप इस तरीके से सेक लेंगे। तो अब हम इसको भी ढककर कवर करके सेकेंगे, क्योंकि थोड़ा सा मोटा अगर हम बनाते हैं ना तो अंदर से कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो आइए चेक कर लेते हैं दूसरा चीला भी। ये देखिए बहुत अच्छे से सिक गया है। और हम एक बार थोड़ा सा सेकेंगे और इसकी प्लेटिंग करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे यमी से स्प्राउट अंकुरित मूंग की दाल के चीले तैयार हैं। बहुत हेल्दी हैं, बहुत न्यूट्रिटिव है, बहुत टेस्टी है। और आपको जब ये तवे से उतारेंगे ना तो थोड़ा सा गीला लगेगा, लेकिन थोड़ा सा जैसे ही रखते हैं तो वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। घबराने की जरूरत नहीं है, पेशेंस से सेकिए, कच्चे नहीं रहें, उस तरीके से सेकिए। Thank you so much for watching my recipes and supporting me.